हेलो माई डियर फ्रेंड वेल्कम तू मैथ क्लास इस्टुडेंट आज हम आपको मल्टिप्लाई सिखा रहे हैं जो प्रिवेश वीडियो थी उसमें हमने आपको जीरो से नाइं तक के टेबिल बनाने सिखाए थे क्योंकि मुल्टिप्लाई क्लिबिल लिए हमसे कैvell आना जरूरी है अगर हम बूट टेविल को भून जाएं याद करने के बाद हम उसे बना कर भी मे्टिप्लाई के खाश्चा को ठीक कर सकते है ठीक है जी तो हम स्टेप बाई स्टेप आगे चल रहे हैं अगर आप भी स्टेप बाई स्टेप सीखेंगे तो आप सब बहुत अच्छी तरह जाएगा ठीक है तो आज हम आपको सारे मौल्टिप्लाई कि सभी कोश्ण सिंजाएंगे जितने भी संभाव हो सकते हैं है ना जो उपर डिजिट लिखी है, है ना, और यह नीचे लिखी है, तो जो नीचे लिखी है, इसका table इतनी बार पढ़ता है, जितना उपर लिखा होता है, तो हम 4 का table 5 टाइम पढ़ाएं, ठीक है, अगर student आप से table नहीं आता है, तो आप यहां एक table रब कोपी बे बना के लिख ल तो इस तरह आप इनको पर काउंट करके टेविल बना सकता है तो फाइव जयता करना था तो हमने फाइव जयता की बनाया वन टू थ्री फोर फाइव जयता कितने हो 20 तो आप यहां लेख देंगे 20 हमने आपको बताता अगर 0 की multiply किसी भी digit में करें तो answer 0 ही आएगा जीरो उपर और फिर नीचे हो इससे कोई फ्रक नहीं पड़ता answer 0 ही आएगा अगर वन से multiply करें तो तो आंसर वही डिजिट आती है, जिसे 1 से मल्टिप्लाइ किया जाता है, हम 9 को 1 से मल्टिप्लाइ कर रहे हैं, तो 9 ही आएगा, 9 उपर हो, या उपर 1 हो या नीचे हो, इस बात से कोई फ्रत नहीं पड़ता है, आंसर वही आएगा, 8 बंजा 8, है ला, तो अब यह 4 है, उपर 1 लिख रहा है, तो 4 का टेबल 1 टाइम पड़ाँगे, 4 बंजा 4, अब नेक्स्ट डिजिट क्या है, 3, तो अब हम 4 का टेबल 3 बार पड़ाँगे, 1, 2, 3, कितना होगे 12, यहां से देखके लिख लो, और भाई लिखने में भी प्रोब्लम ने आने कि, यह 12 कैसा लिखा जा, ठ ठीक है, आप देखिए, 6, 0, 0, 6, 0, 0, और 6, 8 जा, 48, अगर आप पर 6 का टेबल नहीं आता, पहला आप यहां 6 का टेबल लाइन ड्रो करके बना सकते हो, ठीक है, तो फिर बिलकुल निश्चिन थोज़ रहेंगे, कि भाई, आप मतसे तो टेबल आता है, अब यहां से भी ना तो 7 का टेबल बे आप लाइन ड्रो करके बना सकते हो, या फिर आड कर लो नू, 7 बला 7, कितने हो गए, 14, जो भी अंसर आया, उसमें फिर 7 आड कर दो, कितने हो गए, 21, फिर जो भी अंसर आया, फिर इसमें 7 आड कर दो, कितने हो गए, 28, तो 7 का टेबल बनता हुआ चला ग अगर 14 आ गया तो इसमें दो डिजिट हो गई जो वन प्लेस पर है उसे तो यहां लिखते हैं इसे महां लिख दे और जो बचा उसे नेक्स डिजिट पर लिखेंगे और पहले अगले वाली डिजिट के साथ मल्टिप्लाई करेंगे तब एड करेंगे तो यहां वान है उपर तो 7 का टेबल हमें वन बार पढ़ना तो 7 वंजा 7 अब 1 को एड कर दो 7 और 1 एट एट आगा अब 7 का टेबल टू टाइम पढ़ना वन जा टू जा कितना हो 14 पहला केरी लगाता है स्टुएंट अब आगे कोई डिजिट नहीं है केरी लगाने के लिए इसलिए 14 का 14 ही लिख अब 2 का टेबल 2 का टेबल आपसाता है 2 का टेबल 2 टाइम पढ़ो यह ऐसे लाइन खेंच के भी आप पढ़ सकता है लूग 2 वन जा 2, 2 टो जा 4 और 2 नंजा 18 अगर आगे 0 है तो आप केरी ना लगाए 18 का 18 ही लिखना है कभी भी अगर आगे 0 है भाई हमने ये टेबल टो नंजा 18 अगर जीरो है तो कभी भी उसके लिए केरी ना लगाए उस डिजिट को पूरी की पूरी लिख दा है बिना केरी के और बस फिर इस जीरो को इस जीरो पर अप्लाइन ना करें टेबी आइसे छोड़ दा और आगले वाली पर करें अब ये 3 है ये 2 है तो 2 का तो यह हमारा अंसर आ खिर अगर हमें इसे जाचना अपने कोश्चन को यह इस कोश्चन को जाचना इस कोश्चन को जाचना चलो तो अलगा सा कोश्चन चेकर करके दिखाते हैं हम आपको मान ऊंसर को सेवाइड कर लो तो आपका है जाए अगर आफ का स्वाल से वर्ना गलत है समझके अब यह वाला सवाल करना यह तीन डिजिट का है अच्छा तो अगर हमने वन डिजिट का कर लिए अब टू डिजिट का है जी तो टू डिजिट का करने के लिए हम पहले वाले डिजिट के निचे जो वन्स प्लेस पर उसके रीचे क्रोस लगाएंगा ठीक है अब हमें से मल्टिप्लाइब करने आपको पता है देखो जयान रखेंगे तो याद रहे सारे कोशन सही हो जागे जल्दी हो जागे वन की मल्टिप्लाइब की सीवी डिजिट से करें तो उपर जो भी डिजिट र जाती है और अंसर कैसे लिखेंगे वन टू जा तू या तो नू लिख दो एकदम सेम का सेम देखके को जिरुवत नहीं पढ़नेगी है तू नाइन जीरो थी टेविल पढ़नेगी कोई आप सकता नहीं है है ना तो लिख दोंगे ऐसा है अब इना एड करें एक बात को जान जाए प। कुछ को इधर लिख देता हैं कुछ को इदर तो गलात अट होता है तो डीजिट को मीसी है रिखेंघा 4, 4 एटा टू, 10, double होगे तो एक केरी जाएगा, केरी यहां लगा लो, 9, 1, 10, 1, 11, 11 हो गया, तो इसमें भी केरी बन जाएगा, तो 6, 1, 7, 0 तो जुड़ता ही नहीं, और 3 का, 3, हो गया, तो देखो, इस तरह आप कोशन को कर सकते हैं, अगर आपनों सोच रहे हैं कि भाई यह तो यह सवाल मारा बड़ा है, इसा तीन डीज से करना, वान, टू, थ्री, तीन से मल्टिप्लाई करना, और यह एक सा कम करना, भै थ्री से करने सकते, तो आप इस कोशन को तीन बार लिखने, तो तीन बार लिखने, कही से मल्टिप्लाई कर सकते हैं, ठीक है जी? देपी है तो, दे जी नए कम आप रहाएं करना, भै उिर सकते हैं, जी का रहा है, भाई आप मारा ब्लाई यह थज्यां मझया है, तो बाम अवाण करना, भैसे कोशने, जी थे, एज ए overlap, दो गत Śवाशना करे देने, चासे डावाने, भैसे झाल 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 झाल